एलो एवडिवन मैं पुझा चोधरी खुशी मेकवर से वेलकम टो माई चैनल तो देखिए आज हम इनका मैक अप करने वाले हैं और बहुत सिंपल मैक अप करने वाले हैं तो आप देख सकते हैं कि इनका जो फेस है ना जादा गोरी है यह ना जादा सामली है बलट मीडियम फ है और बहुत अच्छा प्राइमर है तो cm अल्रेडी हम इनका कर चुके है तो आब यह प्राइमर लगा रही हैं तो देखिए आप देख सकते हैं हम इनके प्राइमर लगवा रहे हैं और आज इनों ने मुझसे बोला है कि भावी आज में इनका मैकप खुद करूँगी तो हम अपने जो पालर में बच्चे सीखते हैं और जो जॉब भी करते हैं उन लोगों से भी काफी कहते रहते हैं कि आप लोग भी अपना करा कीजिए और मैं आ अज़र यहार होई हैं तो देखिये इनकी स्किन को हम ने प्राइमर लगा दिया है अब इसके बाद हम इस पे इनके फेस पे देखिये कलरबार की कंसीलर लगारे हैं और ये बहुत अची स्वी को को उतीफ हैं तो इस तरीके से हम इनके ज्यादा इनकी skin में problem नहीं है बट इतनी भी healthy skin नहीं है जैसी होनी चाहिए इस age में बट देखे सब चीज़ों कि हम बिल्कुल light सी coverage करते चले जाएंगे और हम इनका heavy makeup नहीं करेंगे ज्यादा मता थोड़ा light में ही रखेंगे क्योंकि इनके घर पर जो function है वो इतना heavy नहीं है बट उसके हिसाब से आज हम इनको ready करके भेजने वाले हैं तो देखे इस तरीके से हम लोग concealer लगाएंगे और अब यह इसको अच्छे से merge करेंगी skin में तो वो beauty blender से करवारी हूं मैं और आप देख सकते हैं कि skin पर कितना फर्क आ गया है only for concealer से ही क्या होता है जब हम लोग product बहुत अच्छे use करते हैं तो अपने आप ही makeup का grace बहुत अच्छा आता है मैं अपने बच्चों को भी बोला है करने के लिए कि आप लोग भी किया करो तो देखिए इस तरीके से मैं आप लोग के साथ इन लोग की वीडियो भी शेयर करूंगी जब यह लोग किया करेंगे तो आप देख सकते हैं इस तरीके से यह इसको पूरे concealer को हमें all face पे लगान इनका तो हमें ज़्यादा कुछ करने की इनके ज़रुत नहीं पड़ी तो देखिए अब देख सकते हैं आप concealer से ही इनकी skin पर कितना अच्छा glow आ गया है तो अब हम next जो ले रहे हैं वो wet and white का मैं foundation ले रही हूं बहुत अच्छा foundation है high coverage foundation है तो आप देख सकते हैं इनके हम कि अच्छे से फिर भी इनके हो जाएगा तो हमें पहले जो सुरुवात करनी है कभी भी हम makeup की करेंगे तो थोड़े ही product के साथ करेंगे और जब हम उस makeup को final test देते हैं तो अगर हमें कहीं भी कम लग रहा है तो हम उसको दुबारा लगा के कर सकते हैं और आज मैं बहुत limited समान के साथ मैं आपको makeup दिखा रही हूं यह सारे जितने भी product है इनके purchase link में आपको provide करा दूंगी description box में तो आप देख सकते हैं तो इस तरीके से देखें इन्होंने foundation अब इनके लगा दिया है और अब यह beauty blender से उसको merge करेंगी यह चीज बहुत जरूरी होती है अगर आप अपन को भी यही करने के लिए बोलती हूं कि आप लोग beauty blender से ही अपने foundation और concealer को merge किया करो तो इसकिन में क्योंकि बहुत अच्छे से फिर पैरिटेट हो जाता है वह तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी coverage हुई है और मेरे पास काफी कमेंट इस चीज के आते हैं कि मैं हम कि मतलिम करती है तो ही बिल्कुल कर पाएंगे तो मैं आपको इनके जितने भी प्रोडक है उनके पर्चेज लिंग आपको दे दूगी तो अगर आपको इयलुक अच्छा लगे तो बिलकुल आप मेरे को create करके और इसको बताई य이 लूब कमेंट में कि आप लोग कर पाए कि नहीं कर पाए इस तरीके से हम लोग उनकी देखे पूरे फेस पे ठीक से इस तरीके से लगाएंगे और इसको उसके बाद नेक्स स्टेपिंग करेंगे देखे इसके बाद अब मैं ये लेकमे कर ले रही हूँ ये फाउंडेशन ये पॉर्डर फाउंडेशन है और ये बहुत अच्छा रहता है और एक तरीके से आप कॉम्पैक्टी समझेए इसको तो इसी तरीके से ही काम करेगा तो आप देख सकते हैं इनके फेस पे कितनी अच पेलिकल भी और बहुत अच्छा इनका आया है मैकप का तो अभी हम स्टार्ट करेंगे तो इस तरीके से अभी ये इसको पूरे फेस पे इनके अच्छे से मैकप को सेट कर देंगी ये काम भी बहुत जरूरी होता है इसकी जगा पे आप जो सेटिंग वाले पॉर्डर आते ह हैं और आप compact भी यूज़ कर सकते हैं बट मैं ये यूज़ करा रही हूं क्योंकि मुझे ये काफी ठीक लगा coverage में भी इस तरीके से इसको हम कर देंगे तो इसमें से हम ब्लैक कलर जो है उसको पिक करेंगे और इनके eyebrow को फिल करेंगे तो आप देख सकते हैं बिल्कुल easily brush की सा miesz अब लोग इसको फिल कर सकते हैं। सबसे पहला काम जोता हो यही होता है कि आइब भो को फिल करेंगे उसके इस तरीके से यह पर रहूए हैं पर हमां फिल कर रही हैंतो इनके eyebrow ओनृ ऑगा हम हम घांए ले रहे हैं यह सिस ब्यूटी का हाइलाइटर स्टिक है बहुत अच्छी स्टिक है देखिए आपको दिखा देती हूं अभी यूज करेंगी तो आप देख सकते हैं कितनी पिग्मेंटिड है यह तो हमें जो अपनी एरिया का पार्ट हाइलाइट करना है जो जो चीजे उस लगाएंगे हम और उसके पाद इसी के पीछे इसको इसको सब्सक्रिट करने के लिए भी आता है तो उसको तरह से हम इसको शेंगे कि बहुत अच्छे से इसको वहीं पर मर्च कर देंगे जहां जहां पर हमने लगाया है तो आज मैंने इस्टिक यहीं लगवाया है हाइलाइटर बाकी पॉडर वाले हाइलाइटर भी आते हैं उनको भी आप यूज कर सकते हैं बिल्कुल अराम से बट मेरे को यह आजकल काफी बैटर लग रहा है बहुत इजी होता है कोई भी इसको हैंडल कर सकता है तो इस तरीके से यह काफी बैटर होता है जिस जगह पर भी इनकी स्किन हाइलाइट हो रही है वहां पर देखिए आपके तब प्यारा लग रहा है तो इस तरीके से हम लोग हाइलाइटर लगाएंग कि उसको अच्छे से मर्च करेंगे तो आप देख सकते हैं इनका हाइल्ट कंप्लीट हो गया और आप मैं इनके पॉडर कॉंटुर करा रही हूं ब्रॉबंजर पॉडर है ये और ये वेडर वाइट का है काफी अच्छा है और देख सकते हैं ओनलिक्व रहलके-लकी हमें शेब जरूट नहीं है देख सकते हैं इस तरीके से इनके फेस पे यह ब्रॉंजर से थोड़ा कॉंटॉर कर रही है उससे क्या होता है हमारे इसकी फेस को एक स्थेप मिल जाती है थोड़ी हलकी सी और किसी-किसी के जरूत होती है यह सब कुछ करने की ज़्यादा लोगों के जरूत नहीं उते हैं इंगे ज्रुत नहीं सकते हैं है इनिके फीचर भी बहुत प्रह लेकित decision युक्त हेयरे स्कारी आप देखसक्ते हैं इनकी आईस पर आगए हैं जोड़ा इनके मैंसीप sì तो 3 ने रेट का टस्ट दे रहे हैं तो मैं इनके आउटर कोनर पर रेट लगवा रही हूं और इनर कोनर पर हम इनके गोल्ड लगाएंगे तो उसी से इनकी आँखों का बहुत अच्छा लुक आएगा तो देखे इस तरीके से बिल्कुल भी जादा नहीं लेना है बहुत लाइट देखे आप देख सकते हैं इन्हों ने ये रेट का व्म कंप्लीट कर दिया है और अब ये इसके अंदर इनर कोनर पर गोल्डन शेट दे रही है तो मैंने इनको बोला है कि आप फिंगर से दो कलर बहुत अच्छे से उठके आता है तो देख सकते हैं बहुत लाइट पिछ सकते हैं इतनी कलर के साथ में आखे किती प्यारी लगने लगी तो आप देखें दिखाते हूं तो देखें अभी आप देख सकते हैं यह यह एकู้ने का ऊपलट है चोटा सा घ्लिट्टी पलट तो हलका सा हम इनके आखों के बीच में लगाएंगे बहुत लाइट सा only for hulka सा glitter देने के लिए देखे आप देख सकते हैं इससे क्या होता है आखे हमारी थोड़ी अलग सी लगने लगी है हलकी सी जादा नहीं लगाएंगे बहुत कम लगाएंगे तो देखे आप देख सकते हैं बिल्कुल light सा हमने ये इनकी eyeball पे लगा दिया है देखे आप देख स सकते हैं कितनी light coverage हम लोगों ने की थी बिल्कुल भी कोई भी heavy product यूजनी क्या है और कितनी अच्छा इनका makeup आया है तो आप कभी भी अगर बहुत ज्यादा light makeup के साथ किसी party को अटेंड करना चाहते हैं तो ये आप लोगों के लिए बिल्कुल best है और बिल्कुल भी hard नहीं ह और ज्यादा मोटा हमें नहीं रखना है क्योंकि साड़ी पहन रहे हैं तो उस पर ज्यादा मोटा अच्छा नहीं लगता है जब हम कोई भी thick liner लगाते हैं तो उसके उपर हम इंडो वेस्टन कपड़े जब पहनें इस चीज की जनकारी होना बहुत जरूरी है कि हम क्या पहन रहे हैं और हम उसके उपर कैसा मैक अगर हमें इस चीज की नॉलिज नहीं है तो हम मैक अच्छा नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमें कपड़ों की सेंस होना बहुत जरूरी है कि साड़ी पर किस तरीके से मैक अप होता है और इंडो वेस्टन जो कपड़े होते हैं उन पर किस से बिल्कुल समझाती हूं कि क्या मैक अगर कोई सुट पहरा है तो इस पर क्या मैक अप करना है को इंडो वेस्टन कपड़े पहन रहा है तो उस पर क्या मैक अ है हेर स्टैल भी देखिए उसी के अकोडिंग होता है अगर अलग तरीके से हेरिस्टैल होते हैं और अगर आप तो अगर आफ लेंगे वगे पायं रहें तो अलग तरिके का हेरइस्टाइल होता है, और एगर आप violation करता है कि आप पेहन रहे हूं, और उस्ती तgano मैक्अप हमें create करना होता है, आँके सकते हैं लाइनर लगते से इनकी आँखे कितनी प्यारी लगने लगियें और कितने कम काम के साथ हमने इनका complete करा दिया है makeup तो अभ यह दिखाती हूँ मैं आपको इसके बाद हूँ देखीज़ आप देख सकते हैं इनों इधर का eyeliner बहु उदर का भी almost done है अब ये नीचे काम करेंगे आखों पे तो देखिए आप देख सकते हैं ये भी स्टेट वर्की का है और ये काजल है तो पहले ही इनकी आखों में काजल फिल करेंगी आप देख सकते हैं देखिए जब भी हम किसी के काजल लगाते हैं तो सबसे में प्रॉब्लम है कि पानी आने लगता है बहुत उस चीच का थोड़ा सा ध्यान में रखके काजल लगाएं इस तरीके से देखिए इनके काजल लगा दिया है और अब हलकी हलकी ये आइस के नीचे भी टस देंगी ज्यादा हैवी आइस तयार निकरनी है तो बस इसी का हलका सा ये टस देंगी काजल के साथ ही आप हलका हलका सा इनकी आँखों पर नीचे काम कर दिजिए और देखिए कि तब प्यारा लगता है बताइएगा जरूर कि आप लोगो को ये वीडियो कैसी लगी क्योंकि देखिए ये सब चीजे ना बहुत जरूरी हैं आप मेरे साथ जुड़े हुए हैं तो मैं सरिफ आपको अपना ही अपना नहीं दिखाऊंगी कि मैं यह करती हूँ मेरे पारण पर जी ते भी बच्चे करीज़ से चाहती हूं कि पर ध्यूँ गज्ट जो दो लोग भी इस तरीक इसे ध्यान देना है हम किसी से अथना पैसा लेते हैं शृक और हम उनके साथ जब काम नहीं करेंगे तो कितनी गलत बात है तो देखिए आप देख सकते हैं ये स्टेट वर्की की लिपिस्टिक है और इसका नंबर है सेवन और मैं यहीं लगवारी हूं तो देखिए मैं आप लोग उसे कह रही थी कि जब आप लोग कहीं सीख रहे हैं कुछ भी तो जाहिड सी बात है आपके ओनर का भी और आप लोग है कि जो हमारी मैम ने हमें बताया वो बिल्कुल उल्टा पुल्टा और गलत सलत बता दिया है तो देखिए मुझे भी सुनके बहुत दुख होता है कि उन लोग पर इतना पैसा भी दिया इतना टाइम भी दिया और फिर भी वो लोग अच्छे से सिखा नहीं रहे हैं उनको सारे कमेंटों को फेस करने के लिए तेयार हूं क्योंकि मैं चाहती हूँ कि मेरे जो बच्चे से काम कर रहे हैं उन लोग के काम को सराया जा इसक्टा प्राइएन कुछ हो कि हो सकता है हम कहीं गलत हो दूसरा हमारी अगर बुराई निकाल रहा है तो हम कहीं गलत हो सकते हैं में भी पॉसिबल हो सकते हैं गलत तो अगर वो कमी निकाल रहा है तो उसका हम को सुदानने की कोशिश करें नेक्स टाइम वो गलती बिल्कुल ना करें तो देखिए आप देख सकते हैं मैंने आज इनको यही बताया था कि तुम करो मैक अप और मैं वीडियो डालूंगी तो यह मुझसे यही कहर दीगे मैं इतने बैट कमेंट आएंगे अगर कोई गलती होगी तो यह होगा मैंने क्यो को होगी गलती कि देख क्यां देख सकते हैं मेकम और यह सट करेंगे और नेक्स वीडियो आएगी और इनकी एक साड़ी की वीडियो भी मैं डालूंगी क्योंकि वो क्abe expecting के साथ आजी होगा तो आप देख सकते हैं देखिए मैं बिल्कु क्लोज होके भी आपको दिखाती हूं कि इनका कितना अच्छा बेस तयार हुआ है आखे ओपन करो बेटा और देखिए इनकी आखे तयार हुई है और कितना प्यारा इनका फेस लग रहा है तो बताइए का आखे विड्यों सकती हिंग जें उच्छा बालाइए कहा वाल जो जो में तिल दन बाइबया हुआ हुआ है